Instagram पर जैसे ही आप अपने अकाउंट पर विजिट करके थ्री डॉट पे क्लिक करके सेटिंग एंड प्राइवेसी में आते हो, यहाँ पर अकाउंट सेंटर पे क्लिक करके यहाँ पर आपको कनेक्टेड एक्सपीरियंस एक फीचर देखने को मिलता है। काफ़ी लोगों को नहीं पता कि ये फीचर है क्या, बेसिकली इसके क्या यूज़ है, काफ़ी लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं इस फीचर को देखने के बाद। सिंपली आपको कनेक्टेड एक्सपीरियंस पे क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको थ्री ऑप्शन मिलते हैं, first add accounts, second sharing across profiles और थर्ड है लॉगिंग इन विद अकाउंट्स। यहाँ पर देखो फर्स्ट का क्या मतलब है, फर्स्ट का ये मतलब है जैसे कि आप शेयरिंग अक्रॉस प्रोफाइल्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये ऐड अकाउंट करने के लिए बोलेगा। यहाँ पर लिखा है add your account to enable connected experience such as sharing your Instagram story and post to Facebook. यहाँ पर जो आप अपना अकाउंट लिंक करोगे, फॉर एग्जांपल मैं आपको शॉर्टकट में एक्सप्लेन करता हूँ, आपके मल्टीपल इंस्टाग्राम अकाउंट है एंड आपका फेसबुक अकाउंट भी है। अब अगर आप एक फोटो एंड एक रील्स सभी अकाउंट पर पोस्ट करना चाहते हो, फेसबुक पर भी करना चाहते हो एंड इंस्टाग्राम पर भी करना चाहते हो, जो आपका ये मेन अकाउंट है इस पर भी करना चाहते हो एंड आपके जो अदर इंस्टाग्राम अकाउंट है उन पर भी वही फोटो या वही रील्स पोस्ट करना चाहते हो, तो आप इस अकाउंट पर करोगे। यहाँ पर अगर आपने अकाउंट को कनेक्ट कर दिया, जो आपके मल्टीपल इंस्टाग्राम अकाउंट है एंड फेसबुक अकाउंट है कनेक्ट कर दिया, अब आप अपने इस अकाउंट पर जो भी रील्स या फोटो डालोगे उन सब पर पोस्ट होगा। इसके अलावा आप जो भी स्टोरी ऐड करोगे इस अकाउंट पर, वही आपकी स्टोरी फेसबुक पर ऐड होगा एंड आपके जो मल्टीपल इंस्टाग्राम अकाउंट है उन पर ऐड होगा। यहाँ तक समझ में आया? ये मैंने आपको शॉर्टकट में एक्सप्लेन किया है। चलिए अब यहाँ पर प्रैक्टिकली करके देखते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपको ऐड अकाउंट्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड अकाउंट्स पे क्लिक करते हो यहाँ पर आपको टू ऑप्शन मिलते हैं। फर्स्ट आप अपना फेसबुक अकाउंट लिंक कीजिए, सेकंड है इंस्टाग्राम अकाउंट। यहाँ पर चलिए आपको ऐड फेसबुक अकाउंट पे क्लिक करना है और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो ये आपको रीडायरेक्ट कर देता है क्रोम पर। जैसे ही आपको क्रोम पर रीडायरेक्ट करता है, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर या ईमेल देकर और पासवर्ड देकर लॉगिन कर लेना है। सिंपली यहाँ पर मैं लॉगिन कर लेता हूँ। आपका जो फेसबुक अकाउंट है वो यहाँ पर आपको देखो इस तरह से लिखा है मोहम्मद के रूप में जारी रखे, इस पर आपको क्लिक करना है। अब आपका जो फेसबुक अकाउंट है वो इंस्टाग्राम से लिंक हो गया है। यहाँ पर देखो आ गया है मेरा फेसबुक अकाउंट। सिंपली यहाँ पर आपको कंटिन्यू करना है। Then यहाँ पर आपके फेसबुक पर जो आपका अकाउंट है वो भी आ जाएगा एंड ये तो प्रोफाइल होगी एंड आपने फेसबुक पर अगर पेज भी बना रखे हैं अपनी प्रोफाइल से वो भी आ जाएगी। तो आपको किससे कनेक्ट करना है, तो भाई मैं मोहम्मद सैफ से रखूँगा जो मेरे प्रोफाइल है, ठीक है, मैं पेज से नहीं कर रहा हूँ। Then continue कर देता हूँ। इसके बाद yes add technical saif eight यहाँ पर आपको सिंपली ऐड कर देना है। Then यहाँ पर ये हो चुका है हमारा अकाउंट ऐड और उसके साथ साथ मैंने अपना एक इंस्टाग्राम अकाउंट भी ऐड कर दिया है, because उस फेसबुक अकाउंट से मेरा जो इंस्टाग्राम अकाउंट लिंक था वो उसके साथ साथ यहाँ पर आ गया है। तो यहाँ पर ये मेरे जो सेकंड इंस्टाग्राम अकाउंट है उससे भी लिंक हो गया है, आप देख सकते हो फर्स्ट पर आ रहा है technical saif एट और फेसबुक से भी हो गया है। और जैसे आप ऐड अकाउंट पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप अपने और भी इंस्टाग्राम अकाउंट ऐड कर सकते हो। सिंपली गाइज यहाँ पर मैं कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। Then यहाँ पर मैं अपना एक और अकाउंट ऐड कर रहा हूँ यहाँ पर फेसबुक का।
तो यहाँ पर हमारा एक और इंस्टाग्राम अकाउंट ऐड हो गया है। तो यहाँ पर हमने तीन अकाउंट ऐड कर दिए है। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पर और भी ऐड कर सकता हूँ। यहाँ पर मैं अपना एक और इंस्टाग्राम अकाउंट ऐड कर रहा हूँ। सिंपली यहाँ पर मैं कंटिन्यू कर देता हूँ। देखिए वो अकाउंट आपके इसी मोबाइल में लॉगिन होना चाहिए तभी होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो यहाँ पर मैंने एक और अपना इंस्टाग्राम अकाउंट यहाँ पर लिंक कर दिया है। तो यहाँ पर आप जितने चाहो उतने इंस्टाग्राम अकाउंट लिंक कर सकते हो, बट यहाँ पर ये दो ही अकाउंट ऐड करता है इंस्टाग्राम का, एक आपका फेसबुक का करता है और दो आपके इंस्टाग्राम के। अब यहाँ पर आपको कुछ और भी सेटिंग करना है, बट उससे पहले आपको बता देता हूँ, अगर आपका इंस्टाग्राम अकाउंट लिंक नहीं हुआ है, फर्स्ट ऑप्शन वहाँ पर आपको फेसबुक का आता है, उससे लिंक कर लीजिए। अगर उससे आपका कोई इंस्टाग्राम अकाउंट लिंक नहीं है तो आपको नीचे सेकंड ऑप्शन दिया जाता है इंस्टाग्राम का, तो उस पर क्लिक करके आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट भी लिंक कर लीजिए। जो आपके मोबाइल में लॉगिन है वो भी लॉगिन होना चाहिए, ठीक है। इतना सब करने के बाद अब आपको करना क्या है, देखिए सारों को एक जगह पर लिंक करना है। लिंक कैसे करना है, सिंपली गाइज आपको सबसे पहले मैं अपना ये वाला इंस्टाग्राम अकाउंट लेता हूँ। इस पर देखो अगर आप चाहो तो रीसेट सेटिंग भी यहाँ पर आप कर सकते हो, बट उससे पहले यहाँ पर देखो आपको करना क्या है। यहाँ पर आपको करना है योर इंस्टाग्राम स्टोरी ऑन करना है और यहाँ पर योर इंस्टाग्राम पोस्ट भी ऑन करना है। यहाँ पर आपको सबकी करना है। चलिए मैं फेसबुक से क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखो एक तो मैं फेसबुक की जो स्टोरी है वो ऑन करता हूँ एंड पोस्ट ये ऑन कर देता हूँ, देन यहाँ पर बैक कर देता हूँ। इसके बाद मैं इस अकाउंट पर क्लिक करता हूँ, देन यहाँ पर मैं इस अकाउंट पर your Instagram story and your Instagram post review पर क्लिक करके यहाँ पर ओके कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं अब कर देता हूँ योर इंस्टाग्राम पोस्ट ऑन, ठीक है। इसके बाद मैं बैक करता हूँ, देन यहाँ पर मैं इंस्टा technical saif 8 पे आ जाता हूँ, देन इसमें मैं कर देता हूँ your Instagram story on, then your Instagram post on, इसके बाद योर इंस्टाग्राम रील सेटअप कर देता हूँ, देन यहाँ पर मैं अलाउ कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर जितने भी मेरे अकाउंट है सारे एक जगह पर कनेक्ट हो गए हैं। अब मैं अपने इस अकाउंट पर जो भी स्टोरी ऐड करूँगा, फॉर एग्जाम्पल मैं technical saif 8 पर एक स्टोरी ऐड करता हूँ, ये स्टोरी मैं ऐड करता हूँ। तो यहाँ पर मैं एग्जाम्पल के लिए एक स्टोरी लेता हूँ, ऐसे एग्जाम्पल के लिए हो गया ये स्टोरी। देन यहाँ पर मैं कर देता हूँ
एग्जाम्पल के लिए हो गया ये स्टोरी, एग्जाम्पल के लिए हो गया ये स्टोरी, एग्जाम्पल के लिए हो गया ये स्टोरी,
नेक्स्ट नेक्स्ट डन। यहाँ पर मैं ये स्टोरी ऐड कर रहा हूँ सिंपली। अब ये स्टोरी आपको सभी जगह पर नजर आएगी। यहाँ पर मैंने ये स्टोरी ऐड कर दिया है। अब देखिए गाइस ये स्टोरी यहाँ पर ऐसे ऐड हो गया है, आप देख सकते हो, ठीक है, स्टोरी ऐड हो गया है।
एग्जाम्पल के लिए हो गया ये स्टोरी,
अब यहाँ पर मैं बैक करता हूँ, देन फेसबुक पर जाकर देखता हूँ कि वहाँ पर भी हुआ है ऐड या नहीं। तो सिंपली यहाँ पर मैंने बैक किया, देन यहाँ पर मैं फेसबुक पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर मैंने फेसबुक को ओपन किया, देन यहाँ पर आप देख सकते हो वही स्टोरी यहाँ पर भी,
एग्जाम्पल के लिए हो गया ये स्टोरी।
ठीक है।
जितना दी।
मतलब जो आप अपने उस इंस्टाग्राम अकाउंट में स्टोरी ऐड करोगे वो आपकी फेसबुक पर भी ऐड होगा एंड आपने अपना अदर इंस्टाग्राम अकाउंट ऐड किया है उस पर भी ऐड होगा। यहाँ तक समझ में आया। इसके अलावा आप अपने उस इंस्टाग्राम अकाउंट पर जिससे आपने ये फेसबुक अकाउंट लिंक किया है, कनेक्ट किया है एंड अदर अकाउंट कनेक्ट किया है, तो अपने उस मेन इंस्टाग्राम अकाउंट पर फॉर एग्जाम्पल मैं फिर से वहीं पर आ जाता हूँ। यहाँ पर मैं इंस्टाग्राम पर आ गया। इस अकाउंट पर मैं जो भी रील्स पोस्ट करूँगा, ये फोटो पोस्ट करूँगा, वो मेरे फेसबुक पर भी होगा पोस्ट फोटो एंड वो रील्स जो मैं यहाँ पर रील्स पोस्ट करूँगा इस अकाउंट पर वो मेरी फेसबुक पर भी पोस्ट होगा एंड जो स्टोरी ऐड करूँगा वो मेरी फेसबुक पर भी ऐड होगा। ये तो आपके समझ में आ गया। देन फिर से आपको अपने अकाउंट पे विजिट करके थ्री डॉट पे क्लिक करके सेटिंग एंड प्राइवेसी में आ जाना है। देन यहाँ पर आपको अकाउंट सेंटर पे फिर से क्लिक करके कनेक्टेड एक्सपीरियंस पे क्लिक कर देना है। देन यहाँ पर आपके समझ में इतना तो समझ में आ गया कि आप जो अपने इस अकाउंट पर शेयर करोगे, चाहे वो रील्स पोस्ट करो, चाहे वो आप फोटो पोस्ट करो या स्टोरी ऐड करो, वो आपके जो जो अकाउंट यहाँ पर कनेक्ट है उन सब पर एक साथ होगा। ये समझ में आ गया। देन इसके बाद है logging in with account, simply इस पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए गाइस, यहाँ पर है choose which account can login in to other account. यहाँ पर आप कोई भी अकाउंट सेलेक्ट कर सकते हो। जब आप उस अकाउंट से इंस्टाग्राम पर लॉगिन करोगे तो आप जो आपका ये वाला मेन अकाउंट है, ठीक है, ये हो गया, और आपने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया जीरो मोहम्मद सैफ जीरो से। फॉर एग्जांपल मैं technical saif जीरो जीरो से यहाँ पर कर दिया इसको कनेक्ट। अब मैं अपना technical saif जीरो जीरो वाला जो अकाउंट लॉगिन करूंगा इंस्टाग्राम पर, तो उसके साथ साथ मेरा ये मेन वाला अकाउंट भी लॉगिन होगा technical saif एट वाला। या फिर मैं अपना फेसबुक अकाउंट से लॉगिन करूंगा तो जैसे ही मैं फेसबुक अकाउंट से लॉगिन करता हूं तो मेरा ये वाला इंस्टाग्राम अकाउंट जिससे मैंने फेसबुक अकाउंट कनेक्ट किया है, तो वो ये है मेरा मेन अकाउंट technical saif एट, ये भी फेसबुक के साथ साथ लॉगिन हो जाएगा इंस्टाग्राम पर, ठीक है। See where you login in, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पर पता चल जाएगा आपको। इसके साथ साथ आप सभी जगह पर कर पाओगे। और अगर आप अलाउ कर दोगे सभी अकाउंट, तो सभी अकाउंट का मतलब यह है आपने कंटिन्यू कर दिया, तो जो जो अकाउंट आपने कनेक्ट किया है आप किसी भी अकाउंट से अपना एक अकाउंट से सभी अकाउंट लॉगिन कर सकते हो एक साथ। इसका ये फैसिलिटी होता है। तो भाई मेरे को तो ये फीचर काफ़ी अच्छा लग रहा है, तो आपको कैसा लग रहा है आप भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। यहाँ पर आप पासवर्ड देकर सभी को अलाउ कर सकते हो, ठीक है, मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। अब आपको कुछ टाइम बाद आपका माइंड हट जाता है कि यार मेरे को इनको कनेक्ट से हटाना है, आप रिमूव करना चाहते हो, तो सिंपली आपको बैक करना है। यहाँ पर आपको नीचे की ओर आना है, यहाँ पर आपको अकाउंट्स पे क्लिक करना है, और जैसे ही आप अकाउंट्स पे क्लिक करते हो देन यहाँ पर देखो जितने भी अकाउंट से आपने कनेक्ट किया हुआ है, फॉर एग्जाम्पल आपको फेसबुक हटाना है, फेसबुक रिमूव करना है, यहाँ पर रिमूव अकाउंट करना है, देन कंटिन्यू कर देना है। तो यहाँ पर मैंने रिमूव कर दिया है सिंपली, यहाँ पर हो चुका है ये रिमूव। Then इसके बाद आपको कौन कौन सा करना है, यहाँ पर ये वाला करना है। तो मैं सभी को रिमूव करना चाहूँ तो यहाँ पर सभी अकाउंट को रिमूव कर सकता हूँ, ठीक है। आपके सामने अगर आपको बाद में करना है भाई कर सकते हो, अदरवाइज जब तक कि आपको कनेक्ट करना है जब तक आप कनेक्ट रख सकते हो। और जब आपका दिमाग घूम जाए कि आपको यार कनेक्ट से हटाना है तो इस तरह से आप हटा सकते हो। मैंने आपके सामने सभी अकाउंट हटा दिया है। आई होप आप लोगों की समझ में आ गया होगा। कनेक्टेड एक्सपीरियंस का मतलब होता है कि आप जो अकाउंट कनेक्ट करते हो एंड अपने मेन अकाउंट से जो रील्स फोटो पोस्ट करते हो या स्टोरी ऐड करते हो तो वो आपके सभी कनेक्टेड अकाउंट पर पोस्ट हो जाता है। रील्स भी डल जाता है, फोटो भी डल जाता है, स्टोरी भी ऐड हो जाता है। और उसके बाद अगर आपका माइंड माने तो भाई आप सोच रहे हो कि यार हटाना है तो हटा भी सकते हो। मैंने आपको सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है। वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं। वीडियो को लाइक Share Comment कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना ऐसी और वीडियो देखने के लिए।